अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बना रहे हैं बिरयानी और यहाँ हम पैकेट की बिरयानी बना रहे हैं। देखते हैं कैसी बनती है। चलते रेसिपी की तरफ। यहाँ हमारे पास सबसे पहले हमने प्याज लिए, थ्री मीडियम प्याज लिए हमने, इनको ऐसे कट कर लिया है, ठीक है। इसके साथ हमने लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट थ्री टेबल स्पून और चिल्ली थ्री टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, वन टेबल स्पून हमने यहाँ चिल्ली पेस्ट लिया है और वन एंड हाफ टेबल स्पून हमने चाट मसाला लिया है। यहाँ पर यहाँ हमने थोड़ा हरा मसाला लिया है, यहाँ पर हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें, ठीक है। इसके साथ हमने एक क्यूब लिया है चिकन क्यूब्स, ठीक है। यहाँ इसमें दो होते हैं, हमने जस्ट वन यूज़ करना है, ठीक है। ये हमारा चिकन क्यूब्स है, हमने जस्ट वन यूज़ करना है। इसके साथ हमारे पास टमाटर है सिक्स मीडियम साइज़ के, हमने इनको ऐसे कट कर लिया है। इसके साथ हमारे पास है चिकन है, ये हमारे पास हाफ़ के जी से थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ हमारे पास तीन मीडियम साइज़ के आलू हैं, उनको हमने ऐसे कट कर लिया है। और एक यहाँ पर हम शान सिंधी बिरयानी का पैकेट यूज़ करेंगे और हम यहाँ पर चावल यूज़ करेंगे, ये वाले, ये सेला बासमती यूज़ कर रहे हैं हम और बहुत अच्छे बनते हैं, ज़रूर ट्राई करिएगा। ये जब तक इसको हम भिगो देंगे तीन घंटे के लिए, जब तक ये वाइट नहीं हुए जब तक आप यूज़ नहीं करिएगा, ठीक है। ये वन के जी की मेजरमेंट आ गई आपके पास। अब हम सबसे पहले अपने चावलों को भिगो देते हैं। ये देखें हमने चावल भिगो दिए, अब चावल बिल्कुल वाइट हो गए हैं। ये तीन घंटे में ऐसे हो जाएंगे, दो तीन घंटे में, ठीक है। अब हम चलते हैं अपनी प्याज फ्राई करते हैं। सबसे पहले हमने एक पैन में एक कप ऑयल लिया है, इसके अंदर हम प्याज डाल देंगे और प्याज को ब्राउन होने के लिए छोड़ देंगे अच्छे से मिक्स करके, और इसको चम्मच चलाते रहेंगे बीच बीच में। यह हमारी प्याज अच्छी सी जब तक ब्राउन नहीं होएगी इसमें हम बाकी चीज़ें ऐड नहीं करेंगे। ये देखें अब हमारी प्याज ब्राउन होती हुई आ रही है। हमारी प्याज देखें ये कलर आ गया, थोड़ा सा और इसको कलर आने देंगे थोड़ा सा। अब इसमें हम डालेंगे, ये देखें प्याज ऑलमोस्ट हमारी डन होती हुई आ रही है। आ, ये देखिए आ गया ना ब्राउन कलर। अब हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देंगे हम थ्री टेबल स्पून जो हमारे पास था। इसी के हम इसको मिक्स करेंगे और इसी के साथ हम अपनी चिकन भी ऐड कर देंगे, ठीक है। इसको हमने मिक्स करा, अब हम इसमें अपनी चिकन भी ऐड कर देंगे, ठीक है, ताकि वो जो इसका हल्का सी स्मेल होती है वो सेट हो जाएगी। इसको हल्का सा मिक्सअप करेंगे, थोड़ी सी फ्राई होने देंगे इसको, ठीक है। ये हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे जो हमने कट करके रखे हुए थे, ये हम यहाँ पर टमाटर ऐड कर रहे हैं। इसको मिक्स करेंगे।
यहाँ हम चिल्ली पेस्ट डालेंगे जो हमारे पास था। इसी के साथ हम इसमें शान का पैकेट भी ऐड कर देंगे, सिंधी बिरयानी वाला। ठीक है, यहाँ हमने पैकेट ऐड कर दिया। इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए, अब हम इसको मिक्स करेंगे और इसको कवर करके छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। इसमें हम अभी आलू ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा हमारा टमाटर थोड़े से मैश हो जाए फिर हम इसमें आलू ऐड करेंगे। ये देखिए थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, अब हम इसमें आलू ऐड कर रहे हैं। ये देखिए, और यहाँ पर अपने चावलों को देखते हैं, हमारे चावल देखें बॉईल हो गए ऑलमोस्ट। ये देखिए, बस एक कनी इसमें आप छोड़ेंगे, यहाँ पर चावल हो गए और कोरमा भी हमारा ऑलमोस्ट होने वाला है। अभी देखें आप थोड़ा सा वाटरी है, जब तक ये बिल्कुल सेट नहीं हो जाता, मतलब इसमें पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाए, जस्ट ऑयली नज़र आए, तो आपका कोरमा तब डन होगा। ठीक है, इसको थोड़ी देर और कवर कर देंगे। ये देखिए, अब हम देखते हैं ये हमारा कोरमा ऑलमोस्ट डन लग रहा है हमको। इसको मिक्स करके देखते हैं। इसमें हम अब बाकी जो हमारे मसाले वगैरह हैं, हरा मसाला वगैरह, वो ऐड करेंगे और चिकन क्यूब्स ऐड करेंगे। ये हम यहाँ पर चिकन क्यूब ऐड कर रहे हैं। आपको यहाँ पर सॉल्ट बिल्कुल ऐड करने की ज़रूरत नहीं होगी, थोड़ा सा इसमें भी सॉल्ट होता है तो, और चाट मसाले में तो आपका बैलेंस हो जाएगा। यहाँ हमने चाट मसाला भी डाल दिया और अपना हरा मसाला भी हम इसी वक्त ऐड कर देंगे और चूल्हा कर देंगे बंद। ठीक है, अब हमारा कोरमा ऑलमोस्ट रेडी है। ठीक है, अब हम अपने चावलों में इसकी लेयर लगाएंगे कोरमे की। ये इसको मिक्स कर लिया आपने। थोड़ा सा हरा धनिया पुदीना का भी अच्छा सा कोरमे में फ्लेवर आ जाता है, हरी मिर्च वगैरह का भी। ये आपका कोरमा हो गया है फुल डन। ठीक है, अब हम एक पतीली में कोरमे की नीचे एक लेयर लगाएंगे और इसको अच्छे से वो कर देंगे, स्प्रेड कर देंगे नीचे, और ऊपर फिर हम इसमें सारे जो हमारे चावल हैं वो हम इसमें ऊपर डालेंगे। ठीक है, ये आपका नहीं लगेगा, हल्की आंच पे आप छोड़ेंगे। ये हमारे पास चावल है, ये हमने ऊपर उसकी लेयर लगा दी पूरी। ठीक है, अब हम इसमें जर्दे का रंग डालेंगे जो हमारे पास फूड कलर होगा। ये हम ऑरेंज कलर डाल रहे हैं। ये देखिए, हमने ऐसा पानी में थोड़ा सा घोल लिया है। और मैं यहाँ पर एक सूखा जो है ना पाउडर भी स्प्रिंकल करूँगी, उससे अलग से शेड आ जाएगा आपकी बिरयानी में और बहुत अच्छा लगता है। ये देखें, ये हमने ड्राई अपना फूड कलर भी थोड़ा सा स्प्रिंकल करा है। ये आपके पास डार्क ऑरेंज और लाइट ऑरेंज का थोड़ा कॉम्बिनेशन आ जाएगा आपकी बिरयानी में, बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी घी डाल देंगे।
मैं three to four tablespoon घी के ऐड कर रही हूँ। टेबल स्पून नहीं, थोड़े सा बड़ा स्पून है ये, तो हम वो ऐड कर रहे हैं और इसको हल्की आंच पे दम पे रख देंगे। देखते हैं हमारी बिरयानी, ये देखिए हमारी बिरयानी दम पे आ गई है। अब हम इसको थोड़ा सा मिक्सअप करके देखते हैं। ये ऑलमोस्ट डन हो गई है। अब हम फ्लेम ऑफ करेंगे और डिश आउट करेंगे। ये देखिए लशपश सी बिरयानी बनी है ये, ठीक है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए हमारी बिरयानी हो गई रेडी। अब हमने इसको अपनी प्लेट में निकालना है। और ये सच में बहुत टेस्टी बनी थी, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये देखिए हमने प्लेट आउट कर लिया, ये मैं ट्राई करके देखती हूँ। और इसमें नमक मिर्च बिल्कुल बैलेंस था, बहुत अच्छी बनी थी, ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, ये आपको क्लोज दिखाया मैंने, ये ऐसा आपके चावलों पे टेक्सचर आ जाएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।